हे गाइस, ये हम्पी का वित्तला मंदिर है और मैंने अभी-अभी मंदिर के एक सुनसान इलाके में एक डायनासोर की नक्काशी की खोज की है। अब जैसा कि आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि यह एक डायनासोर जैसा दिखता है। इसका एक लंबा नोकदार चेहरा है और छोटी और मोटी टांगे हैं। और इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, चलिए एक कदम पीछे चलते हैं और देखते हैं कि क्या ये नक्काशी किसी और जानवर जैसे कि ऊंट की हो सकती है। इसी क्षेत्र में हम ऊंट की और भी नक्काशियां देख सकते हैं, जिससे इनकी तुलना करना और भी सरल हो जाता है। बाईं ओर आप बिना किसी संदेह के एक व्यक्ति को ऊंट के ऊपर देख सकते हैं। ये एक ऊंट है जिसका गोल मुंह है, निकले हुए कान हैं और बड़ी आंखें हैं, जबकि दाईं ओर की नक्काशी एक नुकीला मुंह दर्शाती है और आंख इतनी छोटी बनाई गई है कि ये क्षरण के कारण लगभग खत्म हो चुकी है। ऊंट की गर्दन काफी पतली है, पर आप देख सकते हैं कि दाईं ओर के जानवर की गर्दन बहुत मोटी है, जो कि camerosauras जैसी बहुत सी डायनासोर की प्रजाति में पाए जाने वाला एक आम लक्षण है। उदाहरण के लिए आप यहाँ नुकीला मुंह और छोटे कान और आंखें देख सकते हैं, जो कि मुझे मिली नक्काशी के बहुत समान है। इस नक्काशी में गर्दन पूरी तरह से नीचे पैरों तक जाती है, जो कि बिल्कुल डायनासोर का लक्षण है, जबकि इसके विपरीत ऊंट की गर्दन पैरों के ऊपर तक आती है, जो सिद्ध करता है कि ये दाईं ओर की नक्काशी एक डायनासोर की है। मैं आपको और विवरण बताकर उबाने वाला नहीं हूँ। जैसे कि डायनासोर के पैर छोटे और मोटे होते हैं, जबकि ऊंट के लंबे और पतले। ये साफ है कि ये एक डायनासोर है। तो एक डायनासोर हम्पी के मंदिर में तराशा गया था, तो क्या हुआ? समस्या यह है कि वैज्ञानिकों का कहना है कि डायनासोर पैंसठ मिलियन साल पहले लुप्त हो गए थे और इतिहासकारों का कहना है कि हम्पी मंदिर केवल 600 साल पहले बना था। तो सिर्फ 600 साल पहले बना मंदिर डायनासोर की सटीक नक्काशी को कैसे दर्शा सकता है, जो कि पैंसठ मिलियन साल पहले लुप्त हो गए थे? क्या ये संभव है कि 600 साल पहले डायनासोर का अस्तित्व था, तो मूर्तिकार ने जो देखा उसी की रचना की? नहीं, ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि यदि ऐसा होता तो लोगों ने इतिहास की किताबों में उनके बारे में लिखा होता और हमें बहुत आसानी से इन डायनासोर की हड्डियां धरती में ऊपरी सतह पर ही मिल जाती। पर विशेषज्ञों को ये जीवाश्म के रूप में मिली हैं, जिससे ये पुष्टि होती है कि डायनासोर लाखों साल पहले लुप्त हो गए थे।
जबकि ये असंभव है कि डायनासोर 600 साल पहले जीवित रहे हों, तो क्या ये संभव है कि ये मंदिर लाखों साल पहले बना हो? ये सुनने में अजीब लगता है, क्योंकि विशेषज्ञों का कहना है कि लाखों साल पहले मनुष्यों का अस्तित्व ही नहीं था। वे केवल एक मिलियन साल पहले वानरों से विकसित हुए थे। तो फिर से हमें एक कदम पीछे हटते हुए खुद से पूछना होगा कि क्या ये संभव है कि ये नक्काशी सिर्फ एक खराब मूर्तिकार द्वारा बनाई गई हो? क्या 600 साल पहले एक मूर्तिकार एक ऊँट की नक्काशी बनाने की कोशिश कर रहा था जो अंत में ऐसी बन पाई, जबकि हिंदू मंदिरों में बनी ये एक अकेली ऐसी नक्काशी नहीं है। हमारे पास और भी उदाहरण हैं। ये कंबोडिया के ताप्रोम मंदिर में बनी एक नक्काशी है। देखिए, ये साफ तौर पर एक डायनासोर की प्रजाति को दर्शाती है जिसे स्टेगोसॉरस कहते हैं। यदि हम मान लें कि हम्पी के मूर्तिकार ने गलती की थी, तो भी हम इस आकृति को कैसे समझाएंगे जो कि आज पाए जाने वाले किसी भी जानवर से नहीं मिलती है। पुरातत्वविद कहते हैं कि कंबोडिया का ये मंदिर केवल 800 साल पहले बना था। यदि विशेषज्ञ सही हैं तो प्रारंभिक मानवों द्वारा 800 साल पहले स्टेगोसॉरस को कैसे तराशा गया था? इन दोनों नक्काशियों से हम साफ तौर पर कह सकते हैं कि ये नक्काशियां डायनासोर को दर्शाती हैं। तो फिर से जो प्रश्न पूछा जाना चाहिए वो ये है कि, कि क्या ये संभव है कि ये हिंदू मंदिर लाखों साल पहले बनाए गए हों? यही एकमात्र तार्किक संभावना है। क्या प्राचीन मानव डायनासोर के साथ सह अस्तित्व में थे? हमें इस बात से सहमत होना ही होगा कि हमारी इतिहास की पुस्तकों में गंभीर रूप से कुछ गलत है। आप एक हजार पन्नों की इतिहास की किताब ले सकते हैं, पर आपको इन चीजों के बारे में कुछ भी नहीं मिलेगा, क्योंकि यदि इतिहासकार ये मान लेते हैं कि प्राचीन मानवों ने पैंसठ मिलियन साल पहले इन मंदिरों को बनाया था, तो उनको ये कहना पड़ेगा कि मनुष्य एक मिलियन साल पहले वानरों से विकसित नहीं हुआ है। उन्हें सहमत होना होगा कि मानव विवेकवान था और उसके पास उन्नत तकनीक थी और वो क्रमिक विकास का हिस्सा नहीं था, जैसा कि वैज्ञानिक दावा करते हैं। तो उन्होंने बस इन नक्काशियों का त्याग कर दिया जिससे कोई इनको ना देख सके। आप देख सकते हैं कि ये अमूल्य नक्काशी झाड़ियों से घिरी हुई है और कोई भी इसको देखने की और ये जानने की कोशिश नहीं करता है। कंबोडिया का ताप्रोम मंदिर भी बुरे हाल में है। किसे पता कि वहां और कौन सी महत्वपूर्ण जानकारी छुपी हो।
विशेषज्ञों को कैसे पता कि हम्पी का मंदिर केवल 600 साल पहले बना था? क्या उनके पास कोई ठोस प्रमाण हैं जो इन तिथियों की ओर इशारा करता हो? इस प्रश्न पर विशेषज्ञ मानते हैं कि उनके पास रेडियो कार्बन डेटिंग जैसा कोई ठोस प्रमाण नहीं है और उनके पास मंदिर में कोई शिलालेख भी नहीं है जो सटीक तिथियों की ओर इशारा करता हो। पुरातत्वविदों को पास के एक बहुत ही छोटे मंदिर में एक शिलालेख मिला है जो कि 600 साल पहले बना था, तो उन्होंने स्वतः ही वही तिथि इस मंदिर के लिए भी घोषित कर दी जो कि काफी बड़ा है। यदि एक ही व्यक्ति ने दोनों मंदिरों को बनाया तो उसने शिलालेख को इस अधिक बड़े और सुंदर मंदिर पर क्यों नहीं लगवाया? तो हमारे पास इस बात का कोई ठोस प्रमाण नहीं है कि ये मंदिर केवल 600 साल पहले बना था, जबकि पुरातत्वविद 600 साल पुरानी संरचना वाली अवधारणा पर टिके हैं। स्थानीय लोग यहाँ का बिल्कुल अलग ही इतिहास बताते हैं। आधुनिक इतिहास की पुस्तकों के आने से पहले भारत में हर एक मंदिर का अपना एक इतिहास होता था, जिसे स्थल पुराण कहते हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि जबकि इस जगह को अब हम्पी कहा जाता है, पर यहाँ का असली नाम किष्किंधा था, बल्कि अब भी बहुत से लोग इसे किष्किंधा ही कहते हैं, जो कि प्राचीन भारतीय पुस्तकों में उल्लेखित है। ये पुस्तकें बताती हैं कि मानव जाति और ये मंदिर कई मिलियन सालों से अस्तित्व में थे और मानवों के पास हमारी आज की तकनीक से बहुत उन्नत तकनीक थी। जबकि इतिहासकार कहते हैं कि ये प्राचीन ग्रंथ केवल काल्पनिक कहानियां हैं जो कि बस 2000 साल पहले गढ़ी गई थीं। वहीं प्राचीन ग्रंथ कहते हैं कि वे लाखों साल पुराने हैं। ऋग्वेद, जो कि भारत का सबसे पुराना ग्रंथ है, वह रहस्यों से भरा हुआ है और इसमें बार-बार एक और लुप्त जानवर का जिक्र होता है जिसे अश्व कहते हैं। बहुत से लोग सोचते हैं कि अश्व शब्द घोड़े के लिए प्रयोग होता है, जबकि ग्रंथ साफ तौर पर बताता है कि इस प्रजाति की 34 पसलियां थीं, जबकि आज जो घोड़ा हम देखते हैं उसकी 36 पसलियां होती हैं। इसी मंदिर में मानवों की नक्काशियां हैं जो कि इन लुप्त जानवरों की सवारी कर रहे हैं, जो कि घोड़ों से बिल्कुल अलग दिखते हैं। विकास वैज्ञानिक मानते हैं कि कोई भी प्रजाति बस 2000 साल में दो अधिक पसलियां नहीं बढ़ा सकती। ये क्रमिक विकास केवल लाखों सालों में हो सकता है और इन जानवरों में अजीब विशेषताएं हैं। क्या ये केवल काल्पनिक जानवर हैं या एक समय पर वे सच में मनुष्यों के साथ थे?
क्यों सारे संसार के मूर्तिकार इन अजीब जानवरों और ड्रैगन के बारे में बात करते हैं? ये ड्रैगन उड़ने वाले और लोगों को डराने वाले बड़े जीवों के रूप में क्यों दर्शाए जाते हैं? भारत सहित सभी प्राचीन सभ्यताएं इन जानवरों की बात करती हैं। डायनासोर शब्द 1842 में ही आया था। इससे पहले ये ड्रैगन कहे जाते थे। डायनासोर मानवों के साथ अस्तित्व में थे। हमारे इतिहास और विज्ञान में कुछ बहुत गलत है और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि मानव इतिहास को समझने में हमारी समझ के साथ भी कुछ बहुत गलत है। तो आपको क्या लगता है, क्या भारतीय मंदिर लाखों साल पहले बनाए गए थे? और कैसे ये नक्काशियां डायनासोर को इतनी अच्छी तरह दर्शा सकती हैं, जो कि पैंसठ मिलियन साल पहले ही लुप्त हो गए थे? क्या आप मानते हैं कि मानव वानरों से विकसित हुए थे या मानव भगवान द्वारा बनाए गए थे, जैसा कि सभी ग्रंथ कहते हैं?
मुझे आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैं प्रवीण मोहन और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब करना ना भूलें और सभी अपडेट्स पाने के लिए घंटी के बटन को भी क्लिक करें। इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मैं आपसे जल्द ही बात करूंगा। बाय।